हेलो गाइस कैसे होगा आप लोग में बहुत अच्छी हो आप भी बहुत अच्छी होंगे घर फिर इस रक्षित रही अपनों का द्यान रखिए सो आज मैं आप लोगों के लिए साड़ी होल डेफिनेटली वेके नहीं आई हूं क्योंकि आज संडे और संडे है तो कुछ स्प रखी हुँए सो मैं आपको दिखाती हूं कि आलो क्रेश्पी कदेटलेट में चाही हें सबसे पहले कि मुझे यह रवा चाही होती है इसको मैंने हाक कर लिया हुआ है इसमें मैं टू स्पुन उऑल क्देश करूंगी आर्स मैंने टू स्पून आयल क्दों में है उसके बाद यह मैंने बुंगुना पानी करके रखा हुआ है मैं इसे मिक्स करूंगी इसको बहुत थिक या बहुत थिन मिक्स नहीं करना है एक मैं भी आपको दिखाते मुझे इसको हमने फेट लिया है यह कुछ इस तरीके का जो है पेश्ट तयार हो जाएगा ना कि बहु में 1 बाउल लेंगे किन रासा बना रही हूं तो इसके लिए मैंने फोर पोटैटो बॉइल किया था जो की मैं उसको घृरूंगी यह मैं इसको कड़ने वाली हूं ऑ जो परए टो GPA के लिए कि इसको मेंस करूं गैý कि यह असम मेंस करूंगी यहम् aktiones हो जाता है इस अब कि अभी ज करeg आलू प्रपड़ी में तो अब मैं इसमें डालूंगी चिली फ्लैक्स, हाप इस्पून स्पून चिली फ्लैक्स, हाप इस्पून ब्लाइक पेपर, यह मैं मिक्स करूंगी हाप गार्लीक का पेस्ट और स्वाद अनुसा नमक तो इस पोटेटो का डू मेरा त्यार हो गया है तो मैं इसको पांच-टस मिनट के लिए रख पेस्ट रखा था इसको मैं पांच मिनट के लिए रख दूँगी पांच मिनट के लिए रख दिया है पांच मिनट के बाद उसको निकालूंगी जो अलू की डो बनाके रखी थी अब मैं उसमें मिक्स करूंगी जो मैंने रखा हुआ था फ्रीज में तो मैं इसको इसमें मिक्स कर दूँगी यह मैंने रवा मिक्स कर दिया है और इसमें में फाइब टेबल इस्पून जो है यह चावल का आठा मिक्स करूंगी यह और इसको मैं अच्छे से मेस्ट करूंगी यह गाइस स्पून से अच्छे से मेच तो होगा नहीं इसलिए मैंने अपने हैंटा यूज किया हुआ है बहुत ही सुन्दर इसकी स्मेल आ रही है गाइस बहुत सुन्दर यह मारा डूप हो गया रेड़ी यह नेक्स का फ्लेर इसके साइज इतनी रहेगी आप इसको डेफिनिटली जो है इसको जरू नास्ते में बनाएगा यह नास्त इवनी नास्ते के लिए बहुत ही मस्त है अब बहुत इंजॉय करेंगे आप इसको बनाते समयं यह देखिए मैंने यह चोटी-चोटी इसे बिनिया तयार करेंगे आपने गैस पर पैन को रख दिया हुआ है और फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मैंने ओल इसको डाल दिया हुआ है तो अब भी यह तोड़ा वाम हो जाए काफी ज्यादा वाम हो जाए तो मैं इसमें बिनिया करके डालूंगी यह चाथिएगा आपको चलाने दिक्कत होगी तो चार पांच दस चार पांच करके अब हो गया है कि यह मेरे पैन में स्पेस है स्टो में डाल रहे हुँ को थोड़ी तैर असी ही रहने देंगे उसके पास ही थोड़ी समय के लिए इसको ऐसे चलाएंगे इसमें बहुत अची है गाइस इसके साथ हमें लिया हुआ है सेजवान चक्नी यह रहे हैं सेजवान चक्नी और इसके साथ यह प्यारी प्यारी पोटेटो क्रिस्पी हमारी क्रिस्पी पोटेटो त्यार हो गई याइस यह देखिए अगर आपको यह रस्ती अच्छी लगी हो तो इसको लाइक सब्सक्राइब कॉमेंट करना बिल्कुल मत बूलिए ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा जिससे मेरे आनी वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे जो गड़ पर इस रच्छी अपनो का देना रखिए गाप